question number 1 का last part है 3x square minus x minus 4 तो friends zeros find करने के लिए हम इस term को 0 के equal रखेंगे उसके बाद x square का क्योंकि multiple है 3 तो इस 3 की multiply कराएंगे हम इस constant value 4 से 3 4s है 12 12 के ऐसे factor जो minus करके 1 आ जाए क्योंकि x का multiple यहाँ पर फिलाल आप 1 ले सकते हैं 1 ही है 12 के ऐसे factor जो minus करके 1 आ जाए तो इसके ऐसे क्या factor हो सकते हैं अगर आप देखे 12 के factor यहाँ पर यह हो रहा है 2 तो जब 4 and 3 मतलब 4 और 3 इसके factor है अगर आप 4 minus 3 करते हैं तो वो 1 के equal आता है तो यहाँ हम x को लिख सकते हैं 4 minus 3 minus 4 equal 0 या फिर हम इसे लिख सकते हैं 3x square minus यह हो जाएगा 4x और minus minus हो जाएगा plus 3x minus 4 equal 0 अब इतने part से अगर हम x कोमन ले लेते हैं तो हमारे पास बचता है 3x minus 4 और यहाँ से हम 1 कोमन लेंगे तो भी हमारे पास बचेगा 3x minus 4 equal 0 अब इस पूरी term में से हम 3x minus 4 को कोमन ले लेते हैं तो हमारे पास बचता है x और plus 1 friends दोनों factor को अलग-अलग 0 के equal रखेंगे अब यहां से क्या होगा 3x equal आएगा 4 के और x हो जाएगा 4 by 3 के equal और इदर x equal हो जाएगा minus 1 तो alpha की value हमारे पास आई है 4 by 3 और beta की value है minus की 1 friends इस term से a की value होगी 3 b की value होगी minus 1 और c की value होगी minus 4 तो हम value put करेंगे alpha की value है 4 by 3 plus beta की value है minus 1 तो यह हो जाएगा plus minus minus के 1 जब आप यहां multiply करेंगे तो यह हो जाएगा 4 minus 3 upon 3 यह 1 by 3 अब हम देखते हैं क्या alpha plus beta equal है minus b upon है के तो यहां पर minus b की value है minus 1 और a की value है 3 अब हम bracket open करेंगे तो minus minus हो जाएगा plus तो यह हो जाएगा 1 by 3 जिसका मतलब alpha plus beta equal है by 3 के दूसरा relation find करने के लिए हम alpha beta की product करेंगे और वो अगर equal आता है इसी अपने के मतलब यह question verify हो चुका है तो alpha की value 4 by 3 और beta की value minus 1 तो यह हो जाएगा minus 4 by 3 और c की value है minus 4 और a की value है 3 तो 4 into alpha और beta की जो product है वो equal है c अपन एक है प्रुपपर